एक और खूबसूरत सा दिन है लॉस सेंट आस के अंदर तुम लोगों तो पते ही है हम लोग ने अपने फ्रैंक्लिन टूशन क्लास इसको सेकेंड फ्रोर तक पहुचा दिया था और बिलकुल दोनों के दोनों फ्रोर्ट पर सारी के सारी चीज़े हम लोग ने अरेंच करवा कोल्ड रिंग भी है बात्रूम भी है सब जगा बढ़िया तरीके से सीड़ी जाती है दर्वाजे इस पार्ट को एक्स्टेंड करना सब कुछ हो चुका है और अपने टेबल चेयर ब्लैक बोर्ट सब कुछ लग चुका है ऊपर अपने हिंदी वाले टीचर है नीचे अपने तो सोच होगे कि वहांपर एक लाइन है स्टुरेंट्स की यह मैंगे यह नदी वाले टीचर को तुम लोग जानती हो व्ल्ड फेमस सर जी हमारे एट सर अरे हैट नहीं बूलिया था इनका सर क्या पढा रहे हो अरे सर अब क्या बीच बीच में आकर करते रहते हों यह डिस् वैसे मैं बस यही पूछना है ता यह सारे खड़े क्यों है बच्चे अरे यार यह लोग अपना होंवर्क करके निला है इसलिए मैं समझा रहा हूँ बेटा देखो ऐसे नहीं करते हैं मेरे उपर भरोसा रगो अगर तुमने अच्छी तरीके से पढ़ाई की तो तुम लोग पास हो जाओं कि अच्छा यह स्वारी होंवर्क करके निला अरे भाई तुम लोग पढ़ो यार करेंगे कल से वेसे आप कोन मैं कौन मैं टूशन क्लास कमा लिको मेरे नाम पर लिए अच्छा ठीक है हां वैसे मैं किसले आया था हम भूलिया गाइस मैं तुम लोग दिखान कि की अंचों लोग वैं और बौलिया से किसीश्ट बॉल्क इसिंट जारती एलती की कि टकलीफ किसी चीज में क्या कमी बता ज़रा कोई भी स्टूछन अरे सर मुझे बताना है हां बताओ बेटा क्या दिक्कत है तुम्हें अरे सर वो पानी प्यास लगती रहती है सर पानी ओके जैसे आपने वो कोल्डुरिंग के लिए लगवाई यह मेशीन पानी के लिए भी आरो लगा तो सर पानी ओ पानी तो तुम लोग खुद लेकर आओ ल्यक्न मेरी एक और समस्य मैं तो कि समस्या है हल एक यह ऑफ़ती है और आपकी जो क्लासे वो चतके ऊपर आं और अभी थूप ओर यह वह नहीं सारी क्लासे नहीं तो गर्मी लगती है जर सोचो ना भी हाँ इसका मैं कुछ सॉलीशन करता हूँ आज कर दूंगा सॉलीशन हाँ यह तो मैंने सोचा ही नहीं मतलब लिटरली मैं मैंने बात्रूम के बारे में सोचा कोल्ड रिंग के बारे में सोचा बिल्कुल सजा वजा दिया अपने टूशन क्ला या में दो यसी में काम हो जाएगा इस पंके के साथ ही जाने चाहिए इसी कुछ जाने ही महंगा पड़ेगा बाकी नीचे तो यह दिक्कत है जरह एक बर उपर वाले स्ट्रेंट से भी पूछ कर आते हैं लेट्स को इधर से चलते हैं चलते हैं गाइस देखो यार तुम लो कुली नहीं रहें चलो कोई नहीं यहां पर और वो पीछे चाहरी सभास रही हैं क्या-इदी बंडों कि ब्रॉलां कर लाता हूं जल्दी जबर नहीं पर नहीं यह एक हैर वेक दो भी दो और ठीक है चलो लाइन में से दो च्ट्रेंट्स तो कम गया जो जग आपर वहां पर जो नो जाकर खड़े वैसे सारे खड़े क्यों भाई बैठो अरे सर वह इंट्रोडक्शन चल रहा है ना आज मेरी पहली क्लास है तो इंट्रोडक्शन चल रहा है ठीक है वैसे हाँ मैं लगवा दूगा और इसका लाब कोई दिक्कत नहीं सर इसके अलाब और को दिक्कत नियां कि यहां पर पंखे लगवाने यार और वाकी मैं तो सुचना एक या फिर वॉर्टर बादर फिल्टर जो भी हो वह सीन लगवा देते तक्यों सारे स्ट्रेंट्स बोतल में पानी भ पर वैसे पंखा कितने का आता है तीन-चार हजार का हाँ हो जाने चाहिए काफी खर्चा आ रहा है यार यह थो अपने टूशन क्लाजस में पदा नहीं हम लोग फायदे में कब जाएंगे बाकी नीचे भी हाँ तीन-चार लगनी चीए चलो गाई इसे काम करते हैं जाकर पंक खलाते हैं बाकी वो ट्रक भी देना है या ट्रक वाले को ट्रक वाले को नहीं मतलब जहां से मैं सामान वगएर लाया था यह श फ्लोर की तो ज़रत पड़ेगी यार क्योंकि लाइन अभी लग रही है मैं चाहता हूं कि भाई हमारे टूशन क्लास के अंदर लाइन खतम हो जाए पर लाइन अभी फ्लोर बनाना भी पड़ेगा और वैसे भी गाइस मैंने पिछली बार तुम लोगों से पूछा था कमें लेगी पर पोई बात निए थीन फुलोर में कौन से बिल्डिंग लगेंगे यार यह टूशन क्लास लगेंगे लेट्स को इसको फाइनली हम लोगों कर दिया टैच और एक सेगिंड यह पुलिस आई है हमारे घर क्या आगे हां हां वैसे हमारा घर निगाई हमारा टूशन क पर क्या हो जाके पर रहाए यह कि या गड़ करना पड़ेगा यह क्या हो रहा है यह यह आ प्रॉबलम है हेलो सेर हेलो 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 आप कौन मैं यह फ्रैंक इंटूशन क्लासस का मालिक अच्छा तो आप ही हो यह इल्लीगल बिल्डिंग बनाने वाले इल्लीगल हाँ इल्लीगल मतलब यह इल्लीगल है भाई मतलब मैंने खुद बनाया है हाँ मैंने कहा कहा कि आपने दूसरों से बनवाई भले यह आपने खुद बनाया है लेकिन यह विल्डिंग अपने इस लिए पर्मीशन ली थी विल्डिंग बनाने के लिए पिल्कुल तो भी दू मंजिली है जो भी यह शर आपने पर्मीशन नहीं लिये मैं इने देखे मैं आप से तमीज से बात कर रहा हूँ इस तरीके से पहली बात तो बिल्डिंग मताने इल्लीगल है आपने कोई परमिशन नहीं लिए उपर से अब टूशिन क्लासेश चला रहे है वो भी इस तरीके से सड़क पे लाइन लगवा के आपके इस लाइन की वज़े से यहाँ पर रोज ट्रैफिक जाम लग जाता है कहाँ ट्रैफिक जाम लगा है गाड़िया ही कितनी चलती है सड़क पे वो जो भी हो आप गॉर्मेंट की प्रोपेटी यूज़ कर रहे है इस सड़क पर लाइन लगवा के उपर से आपने अपने बना बनाए घर पर बिना पर्मीशन के दो मंजिल का घर बना दिया यह आपकी दादागिरी नहीं चलेगी आपके टूशन क्लासेस हमें क्लोज करना पड़ेगा चलिए सारे स्टुरियंट को बाहर फटा फट अपने घर बेजिए अरे ऐसे कैसे भीजदू घर वो हमें कुछ नहीं बदा अपने सारे स्टुरियंट को घर बेजिए हम लोग आपके टूशन क्लासेस को सील करेंगे हम लोग आप अकेले ही तो अरे और भी मेरे साथ ही आ रहे ना अरे सर रहने दो सर अरे जादा यहां पर चूचो पड़ नहीं जल्दी से जाकर बोलो तब तक हम सील करते हैं अरे यार नहीं यार इतनी मुश्किल से तर टूशन क्लासेस खुले है इसके लिए परमीशन में लेनी पड़ती है हाँ वैसे परमीशन लेनी होती होगी यार कोई ऐसी थोड़ना अपने घर पे घर बनवा जा सकता है लेकिन यार इतनी मुश्किल से इतना लाखो लाखो का हमारा खर्चा हुआ है कर रहा यार क्या यार कोई स्फेंट से अ आपने पंखा नी लग या अभी तरियो लोगने इन लोगने में अकेले तु पुलिस वाला है क्भष और ये पुलिस वालगना चुछ तक रद़ना है अब इसने इतनी सारी चीज़े दो सेकंड नी अंदर कर दिया भी मेरे को अंदर गये हुए दो सेकंड मी नहीं थे यार आपकी भाई शिंजयन मिनजयन क्या हो रहा है अरे हमें क्या बता तुम्हारे टूशन क्लासे थे यार इन लोग ने तो बिलकुल मतलब ही छोड़ दिया यार टूशन क्लासे से यह यह तो दादा गिरी है यार अभी यार हमारे टूशन क्लासे इसको पूरा इनों ने तो सीली कर दिया इसे मत करो सर बहुत कर्चा ओगया मेरा अब बोलकर आ गए अभी तक इसटूरेंट्स निकले नहीं बाहर अरे सर प्लीस कुछ बने लें मामला धा दो मैं तुम्हे रिष्वात खोर पलीस वाला दिखता हों नहीं मतलब ले देके नहीं मैं चहा रहा था कि सर कहा ले ते दे यह सब आपने बोला ना भी आपने पर्मीशन ले ली तो वह पर्मीशन कहां लेते देते हैं अच्छा तुम्हें यह नहीं बता यह मुझे भी नहीं बता लेकिन चलो सारे स्टुरेंट्स को खाली करवाओ सार मैं कितना बड़िया काम कर रहा हूँ आपको तो गर्व होना चीह आपकी वज़े से यहां पर सेकडो स्टुरेंट्स का भविश्य खत्रे में पड़ जाएगा सेकडो स्टुरेंट्स का भविश्य खराब हो जाएगा सार यह तो सोचो मतलब कैसे कुछ समझ नहीं आया मु से वो आखिर कहां जाएंगे पढ़ने के लिए वो आखिर कैसे बढ़ेंगे यही अगर पढ़ेंगे तो सर कल कुछ बनेंगे अरे यह तो तुम काफी जाद है यार मुझे सेंटी कर रहे हो सर सोचो तो सही इतने सारे स्टुरेंट्स का भविश्य खराब हो जाएगा इनका भविश्य आप ही के हाथों में अगर आपने टूशन सील करवा दिया तो यह कभी नहीं पढ़ पाएंगे अरे यार लेकिन तुमने पर्मीशन क्यों नहीं ली सर मेरे को पता नहीं था पर्मीशन लेने में क्या दिक्कत थी अभी तीसरी मंजल बनाओंगा तो मैं पर्मीश हटवा लेता हूं थेंक्यू सार थेंक्यू फाइनली गाइस तो धरी गया था यार इतनी मुश्कल से हम लोगों अपना टूशन क्लासे बनाया और यह डूनोट क्रॉस पुलिस दिपार्टबें इस सब लिखके यार यह लोग हमाना टूशनी सील कर देते बट बट बची है सारी व्यवस्ता मौझूद है बस वह पंके अभी नहीं लगवाएं पंके आज ही लगवाने वाला हूं मैं अच्छा चलो देखता हूं मैं आजाओ सर आजाओ देखो इदर देखो आओ ठीक है चलो पहले फ्लोर पर चलते हैं पहले फ्लोर पर लेकिन यह दो बैरिकेट रह चेर है इसके अलब हमने मस्तरी के सद्या रखा है पंके की बात रही पंके अज लगवा देंगे इदर देखो सर कोल रिंग है और और इस ट्रेंड्स के लिए यहां पर यह देखो सर वाश्रूम भी बनवा रखा है सब कुछ सब कुछ बढ़ी है सब कैसे हैं वो सब ही बढ काफिसी तो तो को मैंने तो यह हैं कर देखा रहा है रहा अब समझा मैं क्या क्या समझे तुम हमारे हैट सर का एक जुडवा भाई है और देखो सर कैसा जमाना आ गया एक जुडवा भाई इनका उल्टे सीधे काम करें कांड करके जेल अंदर पड़ा हुआ है और ये दूसरा भाई देखो टीचर बनके कितना अच्छा काम कर रहा का जुडवा भाई ये बाकी सब चोड़ो ना सर उपर वाली फैसलिटी देखो अरे नहीं नहीं बस बहुत होगी आप में निकलता हूं यहां से ठीक है और बाकी परमीशन की जिंदा मत करो मैं तुमारे लिए भिजवा दूगा नोटिस उसमें सब कुछ हो जाएगा थैंक मिलते हैं कि सर मिलेंगे फिर कभी नहीं क्या बोला तुमने सब कुछ नहीं वह अभी कोई दिकत तो नहीं होगी नहीं नहीं मैं तुमारे लिए नोटिस भिजवा दूगा उसमें तुमारा सारा काम हो जाएगा चलो निकलता हूं यहां से अगली जगह पलिस वाला घया या लेस्टर से उदार लेकर रखा भातारी किस-किस से उदार ले रखा है साइमन से उदार ले रखा है इसे लेस्टर से नहीं लिया शायद पता नहीं मेर को इतना भी नहीं याद भाई किस-किस से मैंने या पर लोन ले लेकर यह टूशन बनवाया हम लोग ने उपर से लोन की तो छोड़ो भाई इतना खर्चा हुआ है इसके अंदर बनाने में सेकंड फ्लोर बनाने में लाखो लाखो का खर्चा हुआ है और अगर लग जाता तो वह तो नामुम्किन था भाई फिर अपना टूशन क्लास कभी भी ओपन नी हो पाता पट गाइस सब कुछ सही हुआ और वह पुलिस वाला अच्छा था यार मान गया पुलिस वाला और वाकी थोड़ा मैंने सेंटी कर दिया इसलिए मान गया चलो निकलते अभी फटाफ से पंके लेकर आते हैं जल्दी से पंके लेकर आते मंगे तो बहुत ज्यादर जरूरी चीज है नीचे भी नहीं नहीं आई पस दे देंगे और अपनी गाड़ी भी वहां से उठा लेंगा अपनी ब्लू कलर वाली गाड़ी थी जो कि हमें साइमनने दी ती कुछ दिनों के लिए वह पनी पर रहा गया तो वाली गाड़ी भी छोड़ना है और हम वैसे भी पंके उस गाड़ी पर इसली आ जाएंगे तो इस ट्रक की अपने को कोई ज़रुद भी नहीं है आगी हां नेक्स्ट टाइम हम लोग गाइस थर्ड फ्लोर बनाएंगे बाकि तुम लोग ने अभी तक आइस वीडियो को लाइक नहीं है तो फड़ा उसे जाकर वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेर बडिन प्रेस करके और निकलते हैं गाइस पंखे लेने के लिए एक चीज मस्तु यार वह पुलिस वाला मान गया लिटरली में मैं बहुत जादा डर गया था यार निकलते हैं हटजा हटजा लोग सेंटास वासी हटजा फाइनली गाइस इन रास्तों से गुजरते हु देखी थे हाइवे पर क्या मस्त चला रहा था इधर इधर ही छोड़ना है यह बतना हमेशा इधर रहता है यह निकलते है ट्रक से बाहर और चलते अपनी गाड़ी लेने के लिए वैसे इसकी जो पेमेंट है सारी के सारी वह मैंने अल्रेडी क्लियर कर दिया है और यह अपन लॉसेंट उसकी शॉप के अंदर फैन घरीने के लिए आया हूं मैं बिल्कुल यह लगी दुकान पर और इधर की साइड वह शॉप है मैं इस वाली शॉप पर काफी ज्यादा सवस्ते वाले फैन मिलते है एट्सको वैसे यह तो पंखे नहीं फोन की दुकान थी भाई इध दो फंखे की भी दिकान होगी भाई मैं इधर रोस थोड़ी ना आता जाता हूं यहां के जो पंखे भाई लिटरली में बहुत ही ज्यादा सई है यार एक पंखे से पूरी के पूरी अंदर की दुकान में हवा रही थी पाई साप सई पंखे मुझे लगता है गाई अगर न दो अगर लगा दिया ना भई फिर तो मामला बिल्कुल ठीक है और फिर बाद में जूरत पड़ेगी तो फिर लेंगे चले जाएंगे बाकी फिलाल के लिए तो मैंने चारी खरी लिया है और इसिंग चार इनफ है लेट्स को चलते है फड़ा अभी हम लोग अपने अपने से ले जाके रोक देता हूँ वह अलगी पागल हो जाएगा यह देखो अरे इसको तो उड़ाई दिया यार नहींने भाई इतनी जादा गड़वड़े नहीं करनी है वैसे इधर साइमन का शोरूम भी है ना नहींने भाई इधर नहीं रुकना है वह मेरे से पैसे मांग ले अब से निकलता है अपने इंट्विशन क्लासे की तरफ और अगली बार हम लोग जरूर बनाएंगे बाकि अभी तक तुम लोग ने वीडियो को लाइक नहीं तक वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना बाकि एक प्रॉब्लम है यार थ इंक मुझे टीचर भी ढूना होगा पर इन जो नीचे सार इस पढ़ रहे हैं जो कि हमारे एक टीचर है जो दो सब्जेक्ट पढ़ा रहा है उनको कोई एक सब्जेक्ट सौपना होगा और एक सब्जेक्ट जो है मालो हम लोग ने उन्हें सौंप दिया कि भाई तुम इंग पर चलेंगी इंग्लिश की क्लासे इस तरीके से मारे तीरियों फ्लोर मस्ट दो जाएंगे और काफी सारे इस्टुएंट्स पढ़ सकते हैं अगर लिटरली में बारे बजे हम लोग अपने टूशन क्लासे शुरू करें और शाम को पांच बजे भी बंद कर दें तब भी हम लोग कम से कम नहीं भी तो देल हजार से दो हजार स्टुएंट्स इसली पढ़ा सकते हैं जो कि काफी जाधा बड़ी बात है अब हम लोग टूशन क्लासे वैसे सीदे क्या ही अपनी गली तो है वैसे और कोई पुलिस वाला नाय तो दिक्कत नहीं होगी वागी हां मैं इस भी मुझे खुद लगाने पड़ेंगे और इनकी टेबल पे चड़के लगाने पड़ेंगे एक पंक्खा जो है गाइस वो में लगवा देता हूँ कुछ इधर और एक लगवा देता हूँ कुछ यहां आगे की तरफ हा इतना ठीक रहेगा दोनों पंक्खे मैंने लगा दि लगा दिया है यहां ठीक है और हवार यह तुम लोगो यह चलो भाई ठीक है पहले से तु अच्छी आ रही है मतलब क्या और पंक्खे लगा हूं लगा देंगे बाकी नीचे दो लगा दें वैसे मैं चारी खरीद के लाया हूं उपर भी ले जाके गाइस दो लगाए देते हैं इतनी देर हो गई अभी तक इन लोगो की क्लासस कदम नहीं है लेकिन नहीं क्लास तो एक घंटे बात कदम होगी वैसे जो खर्चा हुआ है इस वाले गेट में वह सबसे तगड़ा खर्चा था यार इस डोर में मैंने कुछ जादा ही खर्चा कर दिया पैसे कम पड़ें लुदा एक पैसे होते हैं तो लगवा दोंगा बाकि तुम लोग पर ने सब्सक्राइब यह वैसे बनुदाने के लिए गया वान थे विपनने क्या लोगे दूफर आपसे जाकर गाइस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल लोगन प्रेस करें कि आसे वन लोगेशन अन करें आगे मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में तब तक के लिए गुड़ पाइ